हेलो गुड मॉर्निंग गाइस, आपका SURFACE AREA AND VOLUME का अगला वीडियो आ गया है। इससे पहले ऑलरेडी 13.3 और 13.4 के वीडियो अपलोड हो चुके हैं। सारे वीडियो प्लेलिस्ट में हैं, आप जाकर के देख सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि सीबीएसई की तरफ से जो सिलेबस दिए गए हैं वो इस बार के सिलेबस में आपको SURFACE AREA AND VOLUME के मैक्सिमम टॉपिक्स डिलीट कर दिए गए हैं। इस बार सिर्फ और सिर्फ SURFACE AREA AND VOLUME से कोन, स्फीयर और हेमीस्फीयर, यही तीन टॉपिक्स आपके एग्जाम में आ रहे हैं। तो अभी हम एग्जाम को देखते हुए, एग्जाम को ध्यान में रखते हुए ही हम सिर्फ वही वीडियो बना रहे हैं जो एग्जाम में आपके आने वाले हैं अभी फाइनल एग्जाम में, ठीक है। तो ऑलरेडी 13.3 और 4 के वीडियो अपलोड हो चुके हैं, आप जाकर के प्लीज़ देख सकते हैं। ये आपका 13.7 का वीडियो है, इसमें हम लोग क्वेश्चन नंबर 1 को डील करेंगे। इस चैप्टर में हम लोग VOLUME से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं वो क्वेश्चन को यहाँ डील करेंगे। एरिया से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं, कोन के, स्फीयर के, हेमीस्फीयर के, वो सारे क्वेश्चंस आपके 13.3 और 4 में बता दिए गए हैं, आप जाकर के देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं, इसमें पहला क्वेश्चन है, इसमें आपको निकालना क्या है, find the VOLUME of the right circular cone with, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 आपका NCERT का क्या बोल रहा है कि आपको राइट सर्कुलर कोन दे दिया गया है, ठीक है, एक कोन है, ठीक है, राइट सर्कुलर कोन, इस कोन का आपको रेडियस दे दिया गया है और हाइट दे दिया गया है, तो आपसे इसका VOLUME पूछ रहा है। तो सबसे पहली बात को आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए, जब तक आपको फॉर्मूला याद नहीं रहेगा तब तक आप क्वेश्चन को डील नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो VOLUME ऑफ कोन क्या होता है आपको मालूम होना चाहिए, ये बच्चे लोग वाला क्वेश्चन है, बच्चे लोगों को याद रहता है कि one by three pi R square H होता है। VOLUME ऑफ कोन क्या होगा, तो one by three pi R square H, ठीक है, तो ये VOLUME ऑफ कोन होता है। तो इसमें सारा वैल्यू आपको दिया हुआ है, रेडियस आपको दे दिए 6 सेंटीमीटर, हाइट आपको दे दिए 7 सेंटीमीटर, आपसे पूछ रहा है VOLUME ऑफ कोन, तो VOLUME ऑफ कोन आप डायरेक्ट जो वैल्यू है उसको पुट कर दीजिए, one by three into pi का मान आपको मालूम ही है, पाई का मान कितना है 22/7, तो one by three into pi का मान 22/7 इंटू रेडियस कितना दिए 6, तो 6 का स्क्वायर कर देंगे, 6 इंटू 6 कर दिया, कोई दिक्कत। उसके बाद फिर आपका एच दिया हुआ है तो हमने इंटू एच कर दिया, ठीक है। तो आप आराम से सॉल्व कर लीजिए। देखिए 7 से 7 आपका कट गया, 3 के टेबल से आपका 6 कट गया दो बार में, ठीक। तो आपके पास बचा क्या, तो 22 इंटू 2 इंटू 6 बचा आपका, ठीक है। तो आप सब इनको मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो 44 इंटू 6 तो आपका क्या आ जाएगा, 264 आ जाएगा। मतलब एकदम बेसिक चीज़ है, बच्चे को भी अगर बताया जाए तो वो सीख जाएगा, बना लेगा, ठीक है। कुछ नहीं करना है, सारा डेटा दिया हुआ है, आपको फॉर्मूला पुट करना है और आंसर लाना है, ठीक है। तो रेडियस 6 है, हाइट 7 था, हमने VOLUME one by three pi R square H किया, तो one by three pi R square H में क्या आपका आया, वन बाई थ्री इंटू बाईस बटा सात into six into six into seven, तो 7 से 7 कट गया और 3 के टेबल से 6 कट गया दो बार में, तो आपके पास बचा क्या, 22 इंटू टू फोर्टी फोर हो गया, 44 इंटू 6 तो 264 आपका आंसर।
ठीक, तो अगला क्वेश्चन भी आपका वही है। आपका सेकंड नंबर रेडियस 3.5 दिए और हाइट कितना दिए, 12 सेंटीमीटर। तो आपको निकालना क्या है, VOLUME OF CONE निकालना है। तो one by three pi r square h use करेंगे हम, तो one by three into pi का मान बाईस बटा सात इंटू रेडियस कितना दिए, तो रेडियस 3.5 दिए है। तो आपको ध्यान में रखना है कि पॉइंट यूज नहीं करना है, अगर पॉइंट दिए है तो पॉइंट को चेंज कर दीजिए फ्रैक्शन में। तो 3.5 को क्या हम यहाँ पर लिख सकते हैं, थर्टी फाइव बाई टेन एकदम लिख सकते हैं। आपको मालूम होना चाहिए कि जब 3.5 में से हम पॉइंट हटाएंगे तो नीचे एक ज़ीरो आ जाता है। पॉइंट जितने नंबर के पहले पॉइंट दिया हुआ है, आप पॉइंट जब हटाइएगा तो नीचे उतना ज़ीरो आ जाएगा। ठीक है, पॉइंट एक नंबर के पहले दिया है तो हम हमने पॉइंट हटाया तो यहाँ क्या आ गया, थर्टी फाइव बाई टेन आ गया। ठीक, तो रेडियस कितना हो गया आपका, थर्टी फाइव बाई टेन, तो आर स्क्वायर है तो thirty five by ten into thirty five by ten करेंगे और इंटू हाइट कितना है बारह है तो बारह कर देंगे। तो देखिए आराम से कटेगा, सेवन के टेबल से थर्टी फाइव कट गया फाइव बार में, कोई दिक्कत। उसके बाद थ्री के टेबल से आपका देखिए कटेगा, थ्री के टेबल से ट्वेल्व कट गया आपका फोर बार में। ठीक, और फिर फोर, फोर, फोर यहाँ पर है, यहाँ टेन है, तो फोर के टेबल से हम कटाएंगे, टू के टेबल से हम टू टू द फोर और टू फाइव द टेन हमने कटा दिया। ठीक है, टू टेन को कटा दिया फाइव बार में और फोर को कटा दिया हमने टू बार में। फिर फाइव के टेबल से देखिए थर्टी फाइव कट गया सेवन बार में। ठीक, और ये फाइव से ये फाइव कट गया आपका, तो आपके पास बचा क्या, ट्वेंटी टू इंटू सेवन आपके पास बचा। तो आपने सीधे सीधे इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो वन फिफ्टी फोर, कोई बहुत ज़्यादा हार्ड कैलकुलेशन नहीं है, एकदम सिंपल सा बेसिक कैलकुलेशन है। बस ध्यान आपको ये रखना है कि जो पॉइंट आपको दिया है उस पॉइंट को चेंज करके फ्रैक्शन में बदल दीजिए और उसके बाद आप उसको कैलकुलेट कीजिए। और कोशिश ये करना है कि जितना कट सके पहले उसको पहले कटाना है, डिवाइड करना है, उसके बाद ही आपको मल्टीप्लाई करना है। बहुत लोग क्या करते हैं कि पहले ही ऊपर ऊपर सारे नंबर को मल्टीप्लाई कर देते हैं, काफ़ी बड़ा नंबर आ जाता है, उसके बाद नीचे वाले नंबर को मल्टीप्लाई करके तब डिवाइड करते हैं, जो कि उनके लिए काफ़ी लेंदी हो जाएगा। तो आप पहले जो भी डिवाइड हो रहा है, कट रहा है, उसको कटाइए, चाहे वो ऊपर नीचे कटे या फिर तिरछा तिरछी कटे। तो इसको कटाने के बाद तब लास्ट में जो बचा उसको आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो आपका कितना आ गया 154। ठीक है, चलिए, तो ये आपका पहला क्वेश्चन था। सेकंड क्वेश्चन का अगला वीडियो हम लेकर के आ रहे हैं। Thank you.